तो आज हमारी इस online class में हम discuss कर रहे हैं आपने data menu को और data menu बार में हम बात करेंगे सबसे पहले advance filter तो normal filter तो आपने लगाना सीखा था और आपने सीखा था database and list management formula d sum d count वगड़ा तो उसी से मिलता जुलता हमारा feature है ओ है advance filter का कि हम इसको copy करते हैं और अलग सीट पर पेश करता हूं इसी पर रहने देता हूं है तो मान लिजी कि मुझे filter लगाना है तो आप यहां से filter लगा सकते लेकिन मिरे पास कई सारे conditions हैं तो कई सारे conditions को मुझे कई बार filter लगा के data को निकालना पड़ेगा कई बार जैसे कि मैं heading को copy कर रहा हूं यहां पर आप देख सकते हैं कि मैंने मठा जाता हूं हम तो मिरे तीन चार-पांच फिल्ड में लगाना है सबसे पहले मालेजे में डिपार्टमेंट आइटी होना चाहिए आइटी डिपार्टमेंट की सेलरी जो है और उसके बाद मुझे एक और चाहिए मुझे मालेजे कि मुझे आर एंडी का पूरा ओवराल सेल चाहिए ऐसे मेरे पास कई सारे कंडीशन से अगर मैं मैं मैंनुवल करने चलूं तो क्या होगा कि मुझे पहले इटा निकालना पड़ेगा फिर मैं जन्वरी का इंटा निकलना पड़ेगा तो जितने लाइन ओफ हमारे पास एक कंडीशन होंगे उतने लाइन ऑफ कोड हमें यहां करने पड़ेंगे ठीक है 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 त्सक्राइब अ मिया का QA तो हम यहां पर यूजे करईगे Advanced ९ूजे-Stry अम देटा मेरे विह भर में जाते हैं एड्वांय पर क्लिक करेंगे और यहां टे रइंज होगे यहां पर होता है काईटेरिया उस utility करेंगे और या थैब का joste का हैदिंग नहीं है तो मुझ्किल हो जाएगा ठीक है कि अगळगे अब देखिए नहीं सारे ऑफिल्टर नहीं नहीं देटा कॉपी करना चाहता हूं तो आप यहां आपके जो advanced filter है इस advanced filter में copy करने का भी होता है यहाँ पे coffee to another location बट copy to another location करते हैं तो आप जह है उसी seat के किसी अनुदर location में आप data को copy करवा सकते हैं यह है अमारा advanced filter स्वजमाने आपको advanced filter तो यह advanced filter था अब advanced filter से आगे बढ़ते हैं झाल झाल